वक्त की खबर आपको बता दें, प्रयागराज से सामने आ रही है। हॉस्पिटल के मोर्चरी में शव वाहन पहुंच चुका है। तस्वीरें भी इसके सामने आ रही है। हमारे सहयोगी वहां पर मौजूद है और पल पल के अपडेट हमें पहुंचा रहे हैं कि वहां पर इस वक्त क्या प्रक्रिया चल रही है। तो हॉस्पिटल के मोर्चरी में शव वाहन पहुंच चुका है और उसी की ये तस्वीरें, भारी पुलिस फोर्स भी यहां पर तैनात कर दी गई है। सुरक्षा के बीच शव वाहन को लेकर के मोर्चरी पहुंचा गया है और यह हॉस्पिटल से सीधी तस्वीरें आपके सामने हैं। तो वहां से हमारे सहयोगी यूपी ब्यूरो चीफ लगातार वहां पर मौजूद है वीरेश पांडे, जो कि वहां की पल पल की अपडेट पहुंचा रही है। वीरेश, इस वक्त वहां पे क्या तस्वीर है, कैसी हलचल है?
देखिए, हलचल तो पुलिस की है जो गेट के बाहर है और गेट के बाहर ही मीडिया के लोगों को जहां हम लोगों को रोक रखा है, लेकिन अंदर जो अतीक का जो स्कैनिंग है वो चल रहा है और एक्सरे भी चल रहा है।
जी
अतीक के बाद से अशरफ का स्कैनिंग और एक्सरे होगा और स्कैनिंग और एक्सरे के बाद से यहाँ से सीधे दोनों का जो शव है वो पोस्टमार्टम के लिए स्वरूप रानी बख्शी हॉस्पिटल जाएगा। वहाँ पर फिर जो आइडेंटिफाइड यहाँ सीएमओ जो प्रयागराज है उनकी मौजूदगी में जो स्कैनिंग और एक्सरे के बाद बुलेट्स जो अंदर अतीक और अशरफ के रह गई है, 29 राउंड फायरिंग हुई इस हॉस्पिटल के अंदर। जब गोली चली थी, सबसे पहला गोली शनि ने मारा था और अतीक के भेजे में सबसे पहला गोली उतारने वाला जो शख्स है जिगाना पिस्टल से, उसका नाम शनि है, जिसके तार पंजाब से जुड़े हुए माने जा रहे हैं। जो पूछताछ में खबरें सामने आ रही हैं, लॉरेंस बिश्नोई गैंग से उसके तार जुड़े होने की खबर आ रही है। और उसका जो प्रक्रिया है उस प्रक्रिया को मैं समझा दूं। ये प्रक्रिया इसलिए जो अभी अभी दर्शक जुड़े होंगे गंगा से, इसलिए बता दूं कि पोस्टमार्टम और स्कैनिंग के बीच की ये प्रक्रिया है। जब किसी को बुलेट्स मारी जाती है, गोली मारी जाती है और इतने राउंड गोली मारी जाती है तो उसके डॉक्टर्स बॉडी को चेक करते हैं। चेक करने के दरमियान वो ये देखते हैं कि कोई बुलेट्स अंदर तो नहीं रह गई। अगर बुलेट्स शरीर को चीरते हुए बाहर हो गई और 2, 3, 4 बुलेट्स लगी हो और सारे छेद दिख रहे हो कि बुलेट्स बाहर हो चुके हैं, तो ऐसी स्थिति में इस स्कैनिंग या हम कह सकते हैं कि इस एक्सरे के लिए ज़रूरत नहीं पड़ती है। लेकिन जब 29 राउंड फायरिंग हो रही है, ऐसे में बहुत सारे बुलेट्स जो है शरीर के अंदर रह गए होंगे और स्कैनिंग के बाद जब पता चला तो एक्सरे की सबसे अच्छी सुविधा सरकारी हॉस्पिटल्स में मोतीलाल नेहरू के इस हॉस्पिटल में है, जहां घटना स्थल भी है, जहां पर कल क्राइम भी हुआ था, अतीक और अशरफ को गोली भी मारी गई थी, जो जुडिशियल कस्टडी में गोली मारी गई थी। तो ये जो पूरी प्रक्रिया है वो उसे जो दर्शक नए नए जुड़े हैं उन्हें समझाने की कोशिश मैं कर रहा हूं कि यहां पर जो सीएमओ की मौजूदगी में जो स्कैन करने के बाद, जो एक्सरे के बाद बुलेट्स अंदर दिखाई देंगे, उस स्पॉट को कागज़ पे, पेपर पे लिख लिया जाएगा।
जी
फिर इस स्पॉट को कि कहां कहां वो गोली बुलेट्स है वहाँ पर। यहाँ के जब पोस्टमार्टम में जाएंगे, पोस्टमार्टम में उन बुलेट्स को निकाला जाएगा, फिर वहाँ पर उसकी रिकॉर्डिंग होगी, वीडियो रिकॉर्डिंग होगी। 5 डॉक्टर्स की टीम पोस्टमार्टम करेगी। पोस्टमार्टम के समय उस स्पॉट्स जहाँ गोली फंसी है वहाँ निकाल कर बाकायदा उसको नोटेड किया जाएगा, रजिस्टर्ड किया जाएगा। और जब ये मुकदमा चलेगा, उस मुकदमे के दरमियान भी इन सारे सबूत, वीडियोग्राफी, ये सारे बुलेट्स की संख्या, ये स्कैनिंग, ये एक्सरे, ये सब रिकॉर्ड किया जाएगा और रिकॉर्ड में लिखा जाएगा, ताकि जब मुकदमा चलेगा उन तीनों हत्यारों के ऊपर और उनके तार किससे जुड़े हुए हैं और उनके तार के तार किससे जुड़े हुए हैं, जब परतें खुलेंगी, जब पूछताछ लगातार आगे बढ़ती जा रही है, जिसके तार पंजाब और पाकिस्तान ISI तक धीरे धीरे पहुंच रहे हैं, तो इस बात से और भी खुलासा होगा कि आखिर कौन है जो यूपी में इस तरह के धमाका, इस तरह के क्राइम को अंजाम देने की कोशिश किया है। वो शक्तियां कौन सी हैं जो 18, 22 और 23 साल के इन नौजवानों को गुमराह करके इस हालात तक लेकर आई हैं। क्या ये किसी के कॉन्ट्रैक्ट किलर हैं, सुपारी किलर हैं, या किसी के सह पर उन्होंने काम किया है? लेकिन इतना तो माना जाएगा कि अतीक गया, अतीक एक रक्तबीज के समान साबित हुआ। अतीक गया लेकिन तीन तीन अतीक को उसने पैदा कर दिया। तीन तीन अतीक, यानी जिसने अतीक जो 44 साल जिसने यहाँ खौफ की दुनिया, ज़राइम की दुनिया और क्राइम की दुनिया, अपराध की दुनिया में अपना सिक्का चलाता रहा, उसके 44 साल के साम्राज्य को एक बुलेट मारकर 10 मिनट के अंदर सब कुछ खत्म करने वाले इन तीन युवकों की रंगबाजी, रंगदारी और उनके माफिया डॉन और दबंग कहलाने की जो उनकी चाहत है वो कहां तक जाकर रुकेगी? पुलिस उसे किस रूप में रोक पाएगी? 44 साल लग गए अतीक और अशरफ को रोकने में। इतने मुकदमे हुए, 100 से ज़्यादा मुकदमे अतीक पर रहे, 50 से 60 के करीब मुकदमे अशरफ पे रहे, किसी में सजा नहीं हुई, ना अतीक को ना अशरफ को। अतीक को हुई तो अभी आजीवन कारावास हुई, जब इस सरकार में अभी पूरा मामला भी एक महीने के अंदर ये मामला सामने आया है। तो ज़राइम की दुनिया में, खौफ की दुनिया में दूसरा नाम अतीक और उसका छोटा भाई अशरफ। तो इन जो तीन नौजवान, ये जो गुमराह नौजवान पैदा हुए हैं, जिनके माइंड वॉश को ऐसे समझाया गया, ऐसे किया गया कि ज़राइम की दुनिया में अगर 44 साल के इस साम्राज्य को ख़त्म कर दोगे तो प्रयागराज, एक फिल्म आई थी सत्या, जिसमें मनोज वाजपेयी कहता है कि मुंबई का डॉन कौन? मुंबई का डॉन समुद्र के किनारे खड़ा होकर कहता है कि भीखू महात्रे। मुंबई का डॉन कौन? भीखू महात्रे। तो प्रयागराज में इन तीनों से जिस तरीके से पूछताछ की जा रही है, उनको जरा सा भी अफसोस नहीं है। वो लगातार जय श्री राम के नारे और हिंदू जो प्रतीक चिन्ह है, धर्म की तरफ से यानी कुछ इस पूरी कथा को सांप्रदायिक रंग देने की कोशिश बार बार कर रहे हैं। हालांकि 22, 18 और 23 साल के इन नौजवानों से इतना स्मार्ट प्ले करने की उम्मीद नहीं की जा सकती, लेकिन पुलिस को जिस तरीके से ये गुमराह कर रहे हैं, जिस तरीके से पुलिस को बार बार अपनी कहानी बता रहे हैं, जिस तरीके से पुलिस को लगातार निरंतर नई नई कहानी, नए नए एंगल, नए नए सुझाव, नई नई बातों को बता रहे हैं, उससे प्रयागराज पुलिस भी चकित है। इसीलिए जगह जगह छापेमारी की जा रही है। रेलवे स्टेशन के पास एक लॉज है जहां इनके रुकने की, इन हत्यारों के रुकने की बात की जा रही है कि वहां ये रुके थे और लगातार जब एक महीना पहले एडमिशन लिया था, उन्होंने प्रवेश लिया था इलाहाबाद प्रयागराज की एक बड़ी प्रसिद्ध सिविल सर्विसेज के एक कोचिंग में, जहां उन्होंने जब से ये जब प्रयागराज शूट आउट हुआ तो पूछताछ में उन्होंने बताया कि हमें पूरी तरीके से इस बात की उम्मीद थी, उम्मीद ये थी कि अशरफ और अतीक को लाया जाएगा और जब लाया जाएगा तो हम उस अपने अंजाम को पूरा करेंगे।
जी वीरेश, आप इस पूरी प्रक्रिया पे जो इस वक्त चल रही है हॉस्पिटल के अंदर स्कैनिंग की प्रक्रिया पर नजर रखिए।
और इसलिए।
वीरेश, आपके पास लौट रही हूँ।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।